अज अपना अध्यन पर रहेंगे इस वीडियो में विकॉम पार्ट सेकेंड सब्जेक्ट है बिजनेस एडिनिस्टेशन विवसाय प्रसाशन पेपर सेकेंड मैनेजमेंट प्रबंध अपने पिछले वीडियो में प्रबंध की प्रकरती से सुरुवात किया था उसते पहला प प्रबंध है कलाय विज्ञान का अध्यन करने के बाद में आज सेकेंड जो स्टेफ है इसका प्रबंध की प्रकरती का प्रबंध पेशे के रूप आज के यूग में प्रबंध को पेशे के रूप में भी देखा जा सकता है कलाय विज्ञान का आपने अध्यन किया उसके ब पेशे की रूप में देखा जाता आप है कि और तर्रपन्द प्चेशा है या नहीं है इसके समन्हें अलग-अलग विद्वानों का अलग अलग मर्द है इस प्रस्ण का उप्तर पेशे के अर्थ एंविशेस्ताओं को ध्यान में रखकर ही दिया जा सकता है अता हम सवर पथम पेशे के अर्थ एंविशेस्ताओं का ही उले करते हैं पेशा किशे कहते हैं पेशा आजविका का वह साधन है जिसमें विशिष्ट ज्ञान की आवशक्ता होती है तथा जो लाब की अपेक्षा सेवा भावना से अधिक प्रवारित होता है सरल से सरल सब्दों में पेशे का अर्थ अपने अथन किया कि पेशा को एक साधन माना गया है जिसमें विशिष्ट ग्यान की आवसकता होती है तता जो लाब की अपिक्षा सेवा भावना से अधिक प्रभावित होती है यानि आप उसमें लाब को अधिक प्रायोर्टी नहीं दे सकते हैं बलकि सेवा भावना को ज्यादा प्रायोर्टी देते हैं इसके समझने कुछ विज्वानों ने अलग-लग परिभाशाइं दी हैं, उन परिभाशाओं के आधार पर इसकी कुछ विशेzentाइं बताई गई हैं जो विशेषथा इस प्रकार ची हैं, पेशा एक विशेस्ट कारिय या धन्दा है जिसको करने के लिए विशेस्ट व्यवस् प्रवेश के लिए निर्धारित विधी होती है पेशे में प्रवेश के लिए निर्धारित विधी होती है पेशे में आप प्रवेश लेते हैं तो उसके लिए एक निश्चित मैथड होता है उसके आधार पर ही निश्चित यूगिता होती है उसके आधार पर ही आप इसमें ले शकते हैं पेशे में प्रयाप मातरा में व्यक्ती होते हैं जो समाझ के लोगों की आऊसेता अंसार उपलब्द होते हैं में अगली विशेश्ता है पेशेवर वेक्ती अपने पेशे के गोगों या ज्रान या परभत के पूल आचरन करते हैं पेशेवर वेक्तियों तथा उनके ग्राहकों के बीच विश्वास्त्रित संबंध होता है पेशेवर वेक्ति की स्वयम की सतंतर परतिमा होती है कुछ ये विशेश्ता हैं पेशे की अपने अध्यन की इसके बाद में परबंध पेशा है या नहीं है इसके समने कुछ विद्वान अलग अपना मत देते हैं तो परबंध पेशा है या नहीं है इसको दो भागों में अध्यन की दिश्टी से अपन बाट सकते हैं पहला परबंद पून पेशा नहीं है, दुसरा परबंद पेशा बनता जा रहा है, तो आज पहला अपन अध्यन करते हैं, परबंद पून पेशा नहीं है, कुछ विद्वान ऐसे भी हैं जो ये तर्क देते हैं कि परबंद का पेशा करन नहीं गुआ है, परबंध को प vecā के रूप में स्विकार नहीं करने वाले विक्तित तर्क देते हैं अपने अपने तर्क प्रस्थत करते हैं उन तर्कों के अधार पी वो कहते हैं कि परबंध को ключा नहींना जा सकता है इसमें पहला तर्ख है परबंद के ग्यान का अपून विश्वास, विकास, परबंद के ग्यान का अपून विकास, जो विद्वान ये मानते हैं कि परबंद को पून्त या पेशे के रूप में नहीं माना जाते हैं, वो ये कहते हैं कि परबंद के ग्यान का अपून विकास नहीं हुआ है दूसरा भर्पुया पर्लंद की सिदानतों की स्रहती पर्षाइन हो grote परबंद का परिशालगर्म इसलिए नहीं हो पर रहा है क्योंकि विद्वानों का मानना है कि कि परबंद के सिद्धान्त सभी देशों इन संस्क्रति में समान रूप से लागू नहीं होते हैं यह जो तर्क है यह अपने आप में बहुत मैत्वपून है कि परबंद के जो सिद्धान्त है हिंडरी फेवल दौरा चोदे सिद्धान्त बदाए गए ते उन सिद्धान्तों को हर देश में एक समान रूप से लागू नहीं किया जा सकता है हर देश की संस्क्रति अलग होती है हर देश की प्राकर्तिक अवस्ता अलग होती है इसलिए इनको समान रूप से लागू नहीं किया जा सकता है तीसरा तरक है नैतिक आचार सहिताओं का अभाव परबंधों के लिए अभी तक व्यापक नैतिक आचार सहिताओं का विकास नहीं हो पा रहा है इसमें विदवाल ये कहते हैं कि नैतिक आचार सहिताओं का अभी तक फुण्ड रूप से यापक परचार परशार या विकास नहीं हो पाया है कई परबंदक तो सामान्य सामाजिक नैतिक मुलियों का भी पालन नहीं करते हैं कई परबंदक तो प्रष्टाचार के आरोपों को भी पचा जाते हैं। यहीं कहने का मतलब नैतिक मिल्लों का अभी पूंड उपसे विकास नहीं है। अगला तर्क है उपचारिक शिक्षा अनिवारिय नहीं। परबंदक के पेशा नहीं होने का एक तर्क यह भी दिया जाता है कि परबंदक बनने के लिए किसी परगार्गी उपचारिक शिक्षा की यानिवारियता नहीं है। अगला तर्क है परवेश की निर्धारिक विथी का अभाओं। सावान्य तो है किसी भी पेशे के परवेश पाने के लिए इंद्रभाइट परत्रिया का पालंग करना पड़ता है। परबंद में परवेश के लिए किसी परकार का पंधियन कराने ये लाइसेंस लेने की आउस्थिता नहीं होती है। अगला है गराहकों को पैचानना कटिन परबंद पेशा इसलिए नहीं बन पाता है क्योंकि गराहकों को पैचानना कटिन है। अन्य देशों में गराहकों को आसानी से पैचाना जा सकता है और गराहक पेशे विक्ति को पैचान लेते हैं। पुदहन के लिए डाक्टर मरीज को वकील मुवद्किल को विक्तिकर चूरूप से पैचानता है। अगला तर्क है जो विद्वान परवंद्कों को पैचान नहीं मानते हैं। उसके समझ में लाश्ट और महत्वकुन तर्क है। लाभ ही कुसलता का मापदंड माना जाते है। विश्ण ने अभी परवंद्कों को उपचारिक पेशागर्ण सिमित होने के कारण से यह एक बड़ा कारण है कि अधिकान संस्ता हैं परवंद्कों की सफलता को लाभ का अधार पर ही आँखती। यह माना जाता है कि जो परवंद्क शंखन को अधिक्तम लाभ परदान करवा सके वही एक अच्छा परवंद्क माना जाता है। प्रवंद्क वही अच्छा है जो सबसे अधिक से अधिक लाभ प्राप कर सकता है। इन तर्कों के आधार पर यह का जा सकता है कि प्रवंद्क अभी तक एक पून पेशा नहीं बना है। यह हुए कुछ महत्पून तर्क, कुछ विद्वानों के जो यह मानते हैं कि प्रवंद्क अभी तक पेशा नहीं बना है। दूसरा इसके विप्रीत, बिल्कुल इसके विप्रीत है, कुछ विद्वान यह मानते हैं कि प्रवंद्क पेशा बनता जा रहा है। जो विद्वान यह मानते हैं वो भी अपने तर्ख देते हैं कि जैसे अमेरिकी परबंध शंग के अनुजार यह एक पेशा बनता जा रहा है लारेंस अे अपले ने भी कहा है कि परबंध एक पेशा बन चुका परबंध को एक पेशी की रूप में माल लिया गया है जो विद्वान ये मानते हैं कि प्रबंद को एक पेशा माल लिया है या प्रबंद पेशा बन गया है उनके कुछ महत्पुन तर्क है उनका अध्यन भी अपने यहां पे करते है पहला तर्क है उनका बिलकुल जो आपने पहले अध्यन किया था प्रबंद एक पेशा नहीं है उसके बिलकुल वीप्री कुछ दर्ख है जिनका अध्यन अपन पॉइंट वाइज करें पहला है प्रबंद के लिए शिक्षण और प्रशिक्षण होना जो विद्वान ये मानते हैं कि प्रबंद पेशा है वो पहला दर्ख देते हैं कि प्रबंद का ओप्चारिक शिक्षण प्रशिक्षण दिये जाने लगा है भारत सही तिविश्व के अनेक देशों में अनेक प्रबंद शिक्षण सहस्तान इस्तापित हो चुगे हैं उनमें प्रबंदों की शिक्षण और प्रशिक्षण की विशेश विवस्ता की गई दूसरा तर्क है व्यवस्तित ज्यान का विकास होना परबंद पेशा इसलिए बनता जा रहा है क्योंकि इससे व्यवस्तित ज्यान का विकास हो रहा है व्यवस्तित ज्यान के विकास के लिए अब सोध अनुसन्धान हեսी निर्छंतरा रूप से पहरु आ जा रहा है तिस्रा ए जवहारीक अनुओ को अन्वारी Okay सेशन की नहीं यहारी अनुभवी प्रदान किये जाने लगा है भारत में प्रभंध पाठ्यक्रम MBA, CA, CS पाठ्यक्रम में यहारी अनुभव को अनिवारी रूप से समलित किया गया है इससे प्रभंध की पेशागर्ण की अधिक आउसर उपलब्द हो सकेगे अगला है नहती का आचार सहिता पेशेवर प्रभंध सहस्ताओं में अपने सदस्यों के लिए नहती का आचार सहिताओं का निर्मान किया है खलते प्रमापित यह वहार यह अश्रन की आशार लगाई जा सकते हैं अगला है ज्यान के विकास के लिए प्रियास पेशेवर प्रभंध को के संग समय समय पर सभाओं समेलनों बास्मों विचार गोस्टियों का आयोजन करते हैं और पेशेवर प्रभंध के विकास में सहिताओं अगला तर्क है, सामाजिक समवेदन सील का, अब पेशेवर प्रबंदक अपने सामाजिक दायतों के प्रति समवेदन सील होने लगे हैं, पेशेवर प्रबंदक अपने सोशल लाइबिलिटीज के बारे में पूर तया ग्यान रखते हैं और उनके लिए जागरूप भी होने ल वर्त्मान यूग में प्रबंदक स्वयम परिवर्तनों में रूची ने लेने लगे हैं तक्निकी विकास एंव भोगता होगी आवसक्ता होगे अनुरूर श्वयम अपने कारियों में परिवर्तन करने लगे यह एक बहुत इंपोर्टेंट चीज़ थे हैं मार्केटिंग में प्रवंदक वर्तमान जो यूग है उसके प्रव Gulag अपनी आफ ने परिवर्तन करते हैं उसमें मुख्या रूप से यह देखा जाता है कि उसको भोगता क्या चाहता है और तकनिकी विकास किस रूप में हो उससे अपने आपको जोडने लगे हैं ताकि समय के अदुसार वह अपनी प्रबंद के किरियाओं को संपन कर सेके। मानवी दर्ष्टिकों अगला ये तर्थ भी बहुत महत्तपून है अब प्रबंदकों में मानवी दर्ष्टिकों अधिक पनपने लगा हैं। अब वे स्रिमिकों को उत्पादन के साधन के रूप में ने समझ कर संस्ता के एक अभिन अंग के रूप में मानते हैं। आधुनिक प्रबंदक संस्ता में प्रजातांत्रिक प्रबंद को अपनानी लगे हैं। यह तर्क अपने आप में बहुत महत्यकून है जितने भी विक्षित राष्ट है उनमें इस बात पर विश्चिस दोर जोर दिया जाता है कि प्रबंदक मानिवे दृष्टिकून को महत्यकून प्रात्मित्ता पर रखते हैं वे श्रमिक को केवल एक श्रमिक या उत्पादन का साधन नहीं मानते हैं बलकि सहस्ता का एक अभिन अंग भी मानते हैं इसके लिए सहस्ताओं में डेमोक्रेटिक मैनेजमेंट सिस्टम लागू करते हैं इसमें क्या होता है कि जो स्रमिक वर्ग है उसको प्रबंद किये समीतियों में सामिल किया जाता है उनकी समस्यां पर विसेज ध्यान दिया जाता है और नीती बनाते समय उनकी समस्यां को अपनाया जाता है उनकी समस्यां को ध्यान में रखा जाता है और उसी के अनुसार में इतियां बनाई जाती है योगिता प्राप्त प्रबंद्गों की न्युक्ति अब पिछले कुछ वर्सों में सभी देशों में प्रबंद्गों के पदों पर योगिता प्राप्त तैसे कि अब वर्तमान में पतेक शंखन में जो योगिता प्रबंद्ग की योगिता प्राप्त वेक्ति होते हैं जैसे एन बीए है चीए है आई सी डबलुए है उनकी नियुक्ति विदिवत रूप से की जाती है इसमें भाईव अधिजाबाद रिष्टेदारी मित्रता आदे की त अगला जो तर्क है कारी की वेग्यानिक एंप्रमापित विधी को अपनाना है आज जो प्रबंदक है अपने कारी शेली में वेग्यानिक एंप्रमापित कारी विधी को अपनाता है उसमें समय समय पर विचार विमर्स के आदार पर संसोदन करते हैं समय समय पर सोद करते हैं से रिसर्च करते हैं और उस विधी को अपनाते हैं तो यह अपना आज प्रवंद की प्रकरती में दूसरा जो पॉइंट है प्रवंद एक पेशे के रूप में अर्थाथ प्रवंद को एक पेशे के रूप में माना जाता है और निश्कर्स के रूप में अपन यही कह सकते हैं कि आज की यूग में परबंद को एक पेशे की रूप में माना जाता है।